मॉर्निंग स्टूडेंट्स मेरा नाम है वैभव और आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 केमिस्ट्री का chapter number four chemical bonding and molecular structure जिसे हम रासायनिक आबंधन तथा आणविक संरचना के नाम से भी जानते हैं। आज हम इसके चौदहवें भाग पे दृष्टि डालेंगे। अभी तक हम इसके तेरह भाग पढ़ चुके हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे sp3, sp2 तथा sp संकरण के अन्य उदाहरण। ठीक है, अभी तक हमने C2H6 और C2H4 के बारे में पढ़ा था, अभी हम उसके आगे उदाहरण के बारे में भी देखेंगे। और ये आपकी पुस्तक में 4.6.2 पर दिया हुआ है, तो अवश्य वहाँ से एक बार देख लीजिएगा। अंततः हम डी कक्षकों वाले तत्वों में संकरण किस प्रकार से होता है इस पर भी चर्चा करेंगे। ठीक है, और ये आपकी पुस्तक में 4.6.3 पर दिया है, तो इसे भी पुस्तक से देख लीजिएगा। तो चलिए हम आगे चलते हैं। sp3, sp2 तथा sp संकरण के अन्य उदाहरण। ठीक है, हम देखेंगे C2H2 में sp संकरण। अभी हमने C2H6 में sp3 संकरण, C2H4 में sp2 संकरण देखा था, अब हम C2H2 में sp संकरण देखेंगे, है ना। तो C2H2 मतलब इथाइन। इथाइन अणु के बनने में दोनों कार्बन परमाणु sp संकरण दर्शाते हैं। ठीक है, तो C2H2 में दो कार्बन है, तो जब इथाइन अणु बनता है तो उसके बनने में जो दोनों कार्बन है, C2H2 में जो दो कार्बन है, ये दोनों ही परमाणु sp संकरण दर्शाते हैं। उन पर दो दो असंकरित कक्षक होते हैं, है ना, और उन पर दो दो असंकरित कक्षक टू पी वाई तथा टू पी सिक्स कक्षक होते हैं। एक कार्बन परमाणु का sp संकर कक्षक दूसरे कार्बन परमाणु के sp संकर कक्षक से अक्षीय अतिव्यापन द्वारा सीसी सिग्मा आबंध बनाता है। ठीक है, C2H2 में जो कार्बन है वह sp संकरण होते हैं, है ना। तो प्रत्येक जो कार्बन है, मतलब एक कार्बन का sp संकर कक्षक दूसरे कार्बन के sp संकर कक्षक से अक्षीय अतिव्यापन द्वारा सीसी सिग्मा आबंध बनाता है। बचे हुए संकर कक्षक हाइड्रोजन के अर्धभूत वन एस कक्षक से अक्षीय अति अतिव्यापन द्वारा सिग्मा आबंध बनाते हैं, है ना। तो दोनों मतलब एक कार्बन का sp और दूसरे कार्बन का sp संकर कक्षक संकरित कक्षक आपस में मिलकर एक सीसी सिग्मा आबंध बनाते हैं, और जो बचा sp संकर कक्षक है, है ना, मतलब बचे हुए संकर कक्षक हाइड्रोजन के अर्धभूत वन एस कक्षकों से अक्षीय अतिव्यापन द्वारा सिग्मा आबंध बनाते हैं, मतलब सी एच आबंध बनाते हैं। दोनों कार्बन परमाणुओं पर उपस्थित दो दो असंकरित कक्षक पार्श्व अतिव्यापन द्वारा दो पाई आबंध बनाते हैं, है ना। हमने पढ़ा था कि दो उन पर दो दो असंकरित कक्षक भी हैं, टू पी वाई तथा टू पी एक्स। तो ये दोनों असंकरित कक्षक पार्श्व अतिव्यापन द्वारा दो पाई आबंध बनाते हैं। ठीक है, सी टू एच सिक्स में एक भी पाई आबंध नहीं था, सी टू एच फोर में एक पाई आबंध था, और सी टू एच टू में हमारे पास दो पाई आबंध हमें देखने को मिलते हैं। अतिव्यापन द्वारा दो पाई आबंध बनाते हैं। इस प्रकार इथाइन में दो कार्बन परमाणु के बीच उपस्थित त्रिआबंध होता है, जिसमें एक सिग्मा और दो पाई आबंध होते हैं। ठीक है, देखो जैसे ये एस पी संकरित कक्षक है और ये एस पी संकरित कक्षक है ना, इनने सी सी एक सिग्मा आबंध यहाँ बनाया, ठीक है, एस पी एस पी संकरित सी सी सिग्मा आबंध यहाँ पे बनाया। वहीं कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो हाइड्रोजन का वन एस और कार्बन का एस पी संकरित कक्षक, इनने मिलके एक सिग्मा आबंध बनाया यहाँ पे और एक सिग्मा आबंध बनाया यहाँ पे, है ना। तो एक सिग्मा आबंध और ये एक एक सिग्मा एक सी सी में और एक सी एच और सी एच में, ठीक है। अब देखो दो संकरित कक्षक जो हम, दो असंकरित कक्षक जो हमारे पास थे टू पी एक्स और टू पी वाई, इनके बीच में एक एक पाई आबंध बनता है, है ना। तो हमारे पास अब सिग्मा के साथ साथ दो पाई आबंध भी हैं, है ना, टू पी एक्स और टू पी वाई। तो जो, जो आबंध है कुछ इस प्रकार से दिखते हैं, ये एक कार्बन, ये एक कार्बन, इनके बीच में एक सिग्मा आबंध है ना, और दो पाई आबंध, और एक सी और एच के बीच में सिग्मा आबंध, और एक सी और एच के बीच में सिग्मा आबंध। तो ये है सी टू एच टू। चित्र four point one six ethyne में सिग्मा तथा पाई आबंध का बनना, ठीक है। इतना समझ आ गया तो हम आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे डी कक्षकों वाले तत्वों में संकरण, जो कि आपकी पुस्तक में 4.6.3 पे दिया हुआ है। तृतीय आवर्त तत्वों में एस तथा पी कक्षकों के साथ साथ डी कक्षक भी उपस्थित होते हैं, है ना। जब हम तृतीय आवर्त में आते हैं तो तत्वों में एस तथा पी कक्षकों के साथ साथ डी कक्षक भी उपस्थित होते हैं, है ना। इन डी कक्षकों की ऊर्जा थ्री एस थ्री पी एवं फोर एस फोर पी कक्षकों की ऊर्जा के समतुल्य होती है, है ना। और इन डी कक्षकों की जो ऊर्जा है वह थ्री एस थ्री पी एवं फोर एस फोर पी कक्षकों की ऊर्जा के समतुल्य होती है। थ्री पी और फोर एस कक्षकों की ऊर्जा में अधिक अंतर होने के कारण थ्री पी थ्री डी एवं फोर एस कक्षकों का संकरण संभव नहीं है, है ना, क्योंकि थ्री पी और फोर एस कक्षकों की ऊर्जा में अधिक अंतर होता है, इसलिए थ्री पी थ्री डी एवं फोर एस कक्षकों का संकरण संभव नहीं है, ठीक है। अब हम देखेंगे एस पी तथा डी कक्षक के संकरण के मुख्य प्रकारों का प्रकारों को यहाँ नीचे सारांश में दिया गया है, है ना। तो पहले हम देखेंगे पीसीएल फाइव का बनना। यहाँ पे हमारे पास एक फास्फोरस और पांच क्लोरीन होते हैं, ठीक है। तो पीसीएल फाइव का बनना जिसे एस पी थ्री डी संकरण द्वारा बनाया जाता है। तो एस इसमें क्या एस अभी तक हमने देखा था एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री। अब देखेंगे एस पी थ्री डी संकरण, क्योंकि जो पीसीएल फाइव है वह एस पी थ्री डी संकरण द्वारा बनता है। यहाँ पे फास्फोरस परमाणु जिसका जो एटॉमिक नंबर है वह पंद्रह होता है, है ना, जिसका जेड कितना है पंद्रह है, कि तलस्थ अवस्था इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को नीचे दर्शाया गया है, है ना, क्योंकि पंद्रह है तो इसके जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वह क्या होगा, one S two, two S two, two P six और यहाँ पे थ्री एस टू और थ्री पी थ्री, है ना। तो ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगी तलस्थ अवस्था में। तो अगर देखें तो ये है three S two three P three, ठीक है।
फास्फोरस की आबंध निर्माण परिस्थितियों में थ्री एस कक्षक से एक इलेक्ट्रॉन अयुग्मित होकर रिक्त थ्री डी जेड टू कक्षक में प्रोन्नत या प्रमोट हो जाता है। इस प्रकार फास्फोरस की उत्तेजित अवस्था के विन्यास को इस प्रकार दर्शाया गया है है ना? तो जो फास्फोरस है, वह तलस्थ अवस्था में कुछ इस प्रकार से होता है। ये हमारे पास थ्री एस का कक्षक है, ये थ्री पी का और ये थ्री डी कक्षक, है ना? तो तलस्थ अवस्था में थ्री एस टू और थ्री पी थ्री होता है तो थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन और थ्री पी में तीन इलेक्ट्रॉन, है ना? एक, दो और थ्री, ठीक है? जब उत्तेजित अवस्था होती है तो जो एस है, जो थ्री एस है, इसमें से एक इलेक्ट्रॉन प्रोन्नत होकर थ्री डी कक्षक में चला जाता है। तो अब हमें थ्री एस में एक बचा है, थ्री पी में तीन है और थ्री डी में एक है है ना? और क्योंकि हमें पूरा भरना है तो क्लोरीन का जो एक एक, जब हम पीसीएल फाइव बनाएँगे तो क्लोरीन का एक एक इलेक्ट्रॉन हर एक में भरेगा, है ना? तो यहाँ पे एक क्लोरीन, ये एक क्लोरीन, ये एक क्लोरीन, एक क्लोरीन और ये एक क्लोरीन, ठीक है? तो पाँच क्लोरीन परमाणु द्वारा प्रदत्त इलेक्ट्रॉन युग्मों द्वारा भरे गए। तो ये है एसपी थ्री डी संकरित कक्षक, ठीक है? इतना समझ आया? इस प्रकार पाँच कक्षक एक एस, तीन पी तथा एक डी कक्षक संकरण के लिए उपलब्ध होते हैं, है ना? इस प्रकार, क्योंकि एस से एक डी में चला गया, इस प्रकार एक एस, तीन पी और एक डी, है ना? ये मिलकर, ये पाँच मिलकर एक एस, तीन पी तथा एक डी, ये पाँच कक्षक मिलकर संकरण के लिए उपलब्ध होते हैं और इनके संकरण द्वारा पाँच एस पी थ्री डी संकरण कक्षक प्राप्त होते हैं। एक एस, तीन पी तथा एक डी कक्षक मिलकर संकरण के लिए उपलब्ध होते हैं और इनका जब संकरण होता है तो पाँच एस पी थ्री डी संकरण कक्षक प्राप्त होते हैं, जो त्रिकोणीय द्विपिरामिडी के पाँच कोनों की ओर उन्मुख होते हैं, जो क्या? त्रिकोणीय द्विपिरामिडी के पाँच कोनों की ओर उन्मुख होते हैं, जैसा चित्र 4.17 में दर्शाया गया है। तो ये एक फास्फोरस है है ना? तीन क्लोरीन इस प्रकार से हैं, दो क्लोरीन इस प्रकार से हैं। तो इस ज्यामिति को हम क्या बोलते हैं? इस ज्यामिति को हम त्रिकोणीय द्विपिरामिडी ज्यामिति बोलते हैं, है ना? तो यह चित्र 4.17 PCl5 अणु की त्रिकोणीय द्विपिरामिडी ज्यामिति, ठीक है? इसमें समझ आया sp3d कक्षक में क्या हुआ? फास्फोरस जो था वो तलस्थ अवस्था में three S two three P three थी उसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, है ना? उत्तेजित अवस्था में three S one, three P three और थ्री डी वन हो गई, क्योंकि अब हमारे पास पाँच कक्षक हैं, एक थ्री एस, तीन थ्री पी और एक थ्री डी। तो इन सभी ने संकरण करके जो संक पाँच एस पी थ्री डी संकर कक्षक प्राप्त की, है ना, जिन्होंने त्रिकोणीय द्विपिरामिडी के पाँच कोनों की ओर जो उन्मुख होते हैं, है ना, और जिससे जो पीसीएल फाइव है वह उसकी ज्यामिति कुछ इस प्रकार से बनी, ये फ्लोर, ये फास्फोरस, ये, ये तीन क्लोरीन और ये दो क्लोरीन, है ना, और इस ज्यामिति को हम त्रिकोणीय द्विपिरामिडी ज्यामिति बोलते हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया। चलो यहाँ यह ध्यान देने योग्य बात है कि त्रिकोणीय द्विपिरामिडी ज्यामिति में सभी आबंध कोण बराबर नहीं होते। इसमें सभी आबंध कोण जो हैं वह बराबर नहीं होते। PCl5 में फास्फोरस के पाँच sp3d संकर कक्षक क्लोरीन परमाणुओं के अर्धवृत्त कक्षकों से अधिव्यापन द्वारा पाँच PCl sigma आबंध बनाते हैं, है ना। फास्फोरस के जो पाँच sp3 phosphorus के जो पाँच sp3d कक्षक हैं वह क्लोरीन परमाणुओं के अर्धवृत्त कक्षकों से अतिव्यापन द्वारा पाँच PCl sigma आबंध बनाते हैं। इनमें से तीन PCl आबंध एक तल में होते हैं तथा परस्पर 120 डिग्री का कोण बनाते हैं। इन्हें हम विषुवतीय आबंध या फिर इक्वेटोरियल कहते हैं। अन्य दो जो PCl आबंध हैं वह क्रमशः विषुवीय तल के ऊपर और नीचे होते हैं तथा तल से 90 डिग्री का कोण बनाते हैं। इन्हें अक्षीय आबंध कहते हैं। ठीक है, ये जो तीन है ये 120 डिग्री बनाते हैं, ये जो दो है ये 90 डिग्री का कोण बनाते हैं और इन्हें हम 90 डिग्री बनाने वाले को हम अक्षीय आबंध बोलते हैं और जो 120 डिग्री का बनाते हैं उन्हें हम विषुवतीय आबंध बोलते हैं। चूँकि अक्षीय आबंध इलेक्ट्रॉन युग्मों में विषुवतीय आबंधी युग्मों से अधिक प्रतिकर्षण अन्योन्य क्रियाएँ होती हैं अतः ये आबंध विषुवतीय आबंधों से लंबाई में कुछ अधिक तथा प्रबलता से कुछ कम होते हैं। ठीक है, क्योंकि जो अक्षीय आबंध है, है ना, जो अक्षीय आबंध है वो इलेक्ट्रॉन युग्मों में जो विषुवतीय आबंध युग्म है, है ना, जो जो देखो ये है विषुवती और ये है अक्षीय, क्योंकि जो विषुवती से अधिक प्रतिकर्षण होता है अतः ये आबंध विषुवती आबंध से लंबाई में कुछ अधिक तथा प्रबलता से कुछ कम होते हैं। इसके परिणाम स्वरूप PCl5 अत्यधिक क्रियाशील होता है, क्योंकि कुछ विषुवती और जो अक्षीय हैं, है ना, वो एक सिर एक प्रकार से नहीं होते, है ना, इसलिए जो उनमें ये अधिक क्रियाशील होते हैं, है ना, इतने ज्यादा स्टेबल नहीं होते, इसलिए क्रियाशील होते हैं। ठीक है, तो समझ आया कि PCl5 कैसे बनता है। ठीक है, अब हम देखेंगे SF6 का बनना, जो कि sp3d2 संकरण द्वारा बनता है, है ना। SF6 में केंद्रीय सल्फर परमाणु की तलस्थ अवस्था इलेक्ट्रॉन विन्यास three S two three P four होती है, है ना। SF6 में जो सल्फर है वो तलस्थ अवस्था में three S two three P four की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास प्रदर्शित करता है, परंतु उत्तेजित अवस्था में उत्तेजित अवस्था में उसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास three S one three P three three D two हो जाती है, है ना। तो हमारे पास एक थ्री एस कक्षक, तीन थ्री पी कक्षक और दो थ्री डी कक्षक होते हैं, जिस वजह से जो संग, इनका जब संकरण होता है तो वो हमें S P three D two संकरण प्राप्त होता है, है ना। उत्तेजित अवस्था में उपलब्ध छह कक्षक अर्थात एक एस, तीन पी तथा दो डी कक्षक अर्धवृत्त होते हैं। ये संकरण द्वारा छह एस पी थ्री डी संकरण बनाते हैं, है ना। जब इनका संकरण होता है तो ये एस छह S P three D two संकरण बनाते हैं, जो एक सम अष्टफलक के छह कोणों की ओर प्रक्षिप्त होते हैं, है ना। ये छह S P three D two संकरण बनाते हैं, जो कि एक सम अष्टफलक के छह कोणों की ओर प्रक्षिप्त होते हैं। ये संकर कक्षक फ्लोरीन परमाणुओं के अर्धवृत्त कक्षकों से अतिव्यापन द्वारा छह एस एफ सिग्मा आबंध बनाते हैं, है ना। ये जो S P three D two संकर कक्षक हैं, ये कितने अच्छे हैं? तो ये सारे कक्षक, ये संकर कक्षक फ्लोरीन परमाणुओं के अर्धवृत्त कक्षकों से अतिव्यापन करके, ओवरलैपिंग करके छह एस एफ सिग्मा आबंध बनाते हैं। इस प्रकार एस एफ सिक्स अणु की एक सम अष्ट फलकीय ज्यामिति होती है, जैसा चित्र 4.18 में दर्शाया गया है। देखो, सल्फर जो है वह तलस्थ अवस्था में कुछ इस प्रकार से होता है, three S two, three P four, है ना। लेकिन जब उत्तेजित अवस्था में होता है तो एक एस यहाँ थ्री डी में और एक पी इधर थ्री डी में, तो उत्तेजित अवस्था में three S one, three P three और थ्री डी टू होता है, है ना। और ये जो S P three D two संकर कक्षक है, ये फ्लोरीन के साथ मिलकर सिग्मा आबंध बनाते हैं, है ना। तो कुछ इस प्रकार से ये जो S P three D two संकरण के बाद जो एस एफ सिक्स है, कुछ इस प्रकार से एक फ्लोरीन यहाँ, एक फ्लोरीन यहाँ, एक फ्लोरीन यहाँ, एक फ्लोरीन यहाँ, एक फ्लोरीन यहाँ और एक फ्लोरीन यहाँ, इस प्रकार से पूरे कक्षक भर जाते हैं, ठीक है। और अगर हम एस, जब इनकी जो ज्यामिति देखें, हम एस एफ सिक्स अणु की हम ज्यामिति देखें तो वह एक सम अष्टफल की ज्यामिति होती है, ठीक है। जैसे ये एक एस है ना, और ये छह है एफ, है ना। तो एस क्या था, S P three D two संकरण कक्षक इनने इसने बनाए थे, है ना। कितने, छह S P three D two संकरित संकर कक्षक बनाए थे, है ना। और उनके साथ मिलकर फ्लोरीन, मतलब हर एक एस, मतलब हर एक संकर कक्षक ने अतिव्यापन किया जो फ्लोरीन, फ्लोरीन के कक्षक हैं उनसे, जिससे हमें एस एफ सिग्मा आबंध मिला, है ना। तो ये है एस एफ सिक्स, इस अणु को हम एस एफ सिक्स बोलते हैं, और ये है एस एफ का सिग्मा आबंध, ठीक है। एस एफ, एस एफ, एक दो तीन चार पांच और छह, और इस अणु की ज्यामिति को हम अष्टफल की ज्यामिति बोलते हैं, चित्र 4.18, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं। आज हमने S P three, S P two तथा एस पी संकरण के कुछ उदाहरण देखे, है ना। आज हमने सी टू एच टू का उदाहरण देखा था, जो कि आपकी पुस्तक में 4.6.2 पर दिया है। उसके बाद हमने डी कक्षकों वाले तत्वों में संकरण, जिसमें हमने एस पी थ्री डी और S P three D two को देखा। एस पी थ्री डी में हमने पी सी एल फाइव का उदाहरण देखा और S P three D two संकरण में हमने एस एफ सिक्स का उदाहरण देखा। और ये आपकी पुस्तक में 4.6.3 पर दिए हुए हैं, तो अवश्य इन्हें वहां से देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी अगले भाग में हम आणविक कक्षक सिद्धांत क्या होता है इसके बारे में पढ़ेंगे, और आणविक कक्षकों का निर्माण, परमाणु कक्षकों का रेखिक संयोग क्या होता है, इस पर भी चर्चा करेंगे। ये आपकी पुस्तक में 4.7 और 4.7.1 पर दिए हुए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले भाग में, धन्यवाद, थैंक यू.